एक तरफ सुबहान दुआ अम्मी से यही कहता है कि जो परमिशन के लिए आपको मैंने मेल किया था, मैसेज किया था, वो तो आपने देखा ही नहीं, लेकिन उनका रिप्लाई मुझे कैसा आया आप बताओ। जहाँ पर दुआ अम्मी ये तो चुपचाप सुनती है, लेकिन उनको भी पता नहीं चला है कि सुबहान ने क्या मैसेज किया था और क्या किसी ने रिप्लाई कर दिया। दूसरी तरफ इबादत मन्नत को बार बार फोर्स कर रहे होते हैं कि तुमको सुबहान के जैसा अच्छा लड़का नहीं मिल सकता है, सुबह से ही तुमको निकाह करना पड़ेगा। मन्नत ये कहती है कि आखिर क्या ऐसी बात है जो कि सुबह से ही मुझे निकाह करना पड़ेगा। गाइस बहुत ही बड़ा कन्फ्यूजन पैदा हो रही है रब से है दुआ के आने वाले एपिसोड में, जो बहुत ही एक्साइटिंग, कंफ्यूजिंग और सस्पेंस वाला होने वाला है। फ़िलहाल मुझे तो यही लग रहा है कि सुबह ने जो मेल किया था परमिशन के लिए दुआ अम्मी को, वो मेल का रिप्लाई ये इबादत ही किया है, क्योंकि इबादत सुबहान के बारे में बहुत ही अच्छे तरीके से पता था कि सुबहान मन्नत को ही चाहता है और वही रिप्लाई शायद इबादत ही दे दिया है। आप लोग बताओ, आप लोगों का ओपिनियन क्या है।